हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? सो आज हम लोग क्षुद्र रोग के अंतर्गत वल्मीक व्याधि के बारे में पढ़ेंगे। सो क्षुद्र रोग वो होते हैं जिनका जो डिस्क्रिप्शन है वो आयुर्वेद में बहुत ही संक्षेप में दिया हुआ है, बहुत ही छोटा दिया हुआ है। और इसके अंतर्गत जो व्याधि आती है वल्मीक, ठीक है, उसका वर्णन भी बहुत ही संक्षेप में है। मैंने क्षुद्र रोग पे एक इंट्रोडक्शन video बनाया है, अगर आप चाहें तो वहाँ पे देख सकते हैं। इस video में हम लोग वल्मीक के बारे में डिस्कस करेंगे। सो इसमें हम लोग वल्मीक के परिचय के बारे में देखेंगे, वल्मीक की परिभाषा, वल्मीक के संदर्भ, संप्राप्ति, लक्षण और इसकी चिकित्सा के बारे में डिस्कस करेंगे। इसको मॉडर्न मेडिसिन में एक्टिको, इसको मॉडर्न इसको मॉडर्न मेडिसिन में Actinomycosis कहते हैं और ये एक तरह का बैक्टीरियल डिजीज़ है, बैक्टीरिया से होता है। सो मॉडर्न के बारे में मैं अलग से video बना दूंगा, पहले तो इसके आयुर्वेद उल्लेख है उसके बारे में देखते हैं। video को पूरा देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली और भी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। आप हमें facebook और Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं सामान्य लक्षण। तो श्लोक क्या है कि पणि पादताले संदो ग्रीवा याम ऊर्ध्वजत्रुणी ग्रंथिर्वल्ली ग्रंथिर्वल्मीक वद्यस्तु शनैः समुपचीयते तोद क्लेद परिदा कंडूम उद्भिद व्रणवृता व्याधिर्वल्मीक इत्येष कफा पित्ता अनिले उद्भवा। तो ये श्लोक है, अगर आप चाहें तो याद कर सकते हैं। इसी श्लोक के अंतर्गत इसकी चिकित्सा, इसकी संप्राप्ति वगैरह देखने को मिलती है। सो होता क्या है, सिंपली देखा जाए तो यह एक प्रकार की गांठ होती है, ठीक है, जो त्रिदोष से उत्पन्न होती है। इसमें क्लेद, दाह, कंडयुक्त तथा व्रण से व्याप्त ग्रंथि सदृश होती है। आचार्य माधवकर ने जो इस व्याधि की उत्पत्ति कक्षा और अंत प्रदेश में भी बताई है, मतलब कि ये कक्षा और अंत प्रदेश में भी उत्पन्न हो सकती है। अगर इसकी चिकित्सा ना की जाए तो ये विसर्प के समान फैलती है, तेजी से, बहुत ही तेजी से फैलती है। यह हस्त, पादतल संधि और ग्रीवा एवं जत्रु के ऊपर उत्पन्न होती है। ठीक है, ये स्थान दिए हुए हैं कहाँ कहाँ पे यह उत्पन्न होती है। और यह मृतिका के ढेर के समान धीरे धीरे बढ़ती है और इसमें सुई चुभने के समान वेदना होती है। तो आचार्य सुश्रुत हैं, उन्होंने मृतिका के ढेर के समान धीरे धीरे बढ़ना बताया है और आचार्य माधवकर हैं, उन्होंने बताया यह विसर्प के समान फैलती है। सो ये हो गए इसके लक्षण। और इसी में इसकी संप्राप्ति भी बन के आती है कि त्रिदोष कुपित होते हैं, वह हस्त, पादतल संधियों, ग्रीवा और जत्रु में जाते हैं, के ऊपर के स्थान में जाते हैं, वहाँ पे दूषियों को दूषित करते हैं और वल्मीक व्याधि की उत्पत्ति हो जाती है। ठीक, इसके लक्षण भी हैं एक प्रकार की गांठ होती है। गांठ जो ग्रंथि जो होती है वह क्लेद, दाह तथा कंडयुक्त होती है, व्रण से व्याप्त होती है। हस्त पादतल संधियों और ग्रीवा जत्रु के ऊपर उत्पन्न होती है। मृतिका के ढेर के समान धीरे धीरे बढ़ती है और सुई चुभने के समान वेदना युक्त यह व्याधि होती। सो I hope आपको इसके लक्षण समझ में आएंगे। फिर इसके बाद देखते हैं इसकी असाध्यता के लक्षण। ठीक है, जब इसकी चिकित्सा नहीं, नहीं की जाती है तब यह व्याधि असाध्य हो जाती है। तो उसके लक्षण देखते हैं कि पड़ी पाद उपरिष्टात्तु छिद्रैर्बहुर्भिरावृतम वल्मीक यत् शथोतम सशोथम स्याद्वैर्जनम तत्तु विजानता। मतलब हाथ पैरों के ऊपर उत्पन्न वल्मीक असाध्य होती है। मतलब जो हाथ पैरों के ऊपर वल्मीक व्याधि है यह असाध्य होती है। यह अनेक प्रकार से छिद्रों से युक्त होती है, जिसमें ढेर सारे छिद्र होते हैं। शोध से युक्त वल्मीक की चिकित्सा नहीं करनी चाहिए। इसमें असाध्य वल्मीक के लक्षण दिए हुए हैं। सो ये हो गए इसके असाध्य के असाध्यता के लक्षण। फिर इसके बाद देखते हैं इस, इसकी चिकित्सा। इसका संदर्भ ग्रंथ। तो संदर्भ ग्रंथ का मतलब होता है कि इस व्याधि का, वल्मीक व्याधि का कहाँ कहाँ पे उल्लेख है। सो आचार्य चरक ने <clears throat> वल्मीक का उल्लेख नहीं किया है। सुश्रुत संहिता ने क्षुद्ररोग के अंतर्गत इसका उल्लेख है। अष्टांग संग्रह, अष्टांग हृदय, शारंगधर संहिता, भाव प्रकाश, माधव निदान और आचार्य योग रत्नाकर ने भी क्षुद्र रोग के के अंतर्गत वल्मीक का वर्णन किया है। ठीक, इन सभी अध्याय की जो संख्या है अगर आप वो सब जानना चाहते हैं तो इंट्रोडक्शन video में मैंने बताया हुआ है। उसके बाद एक video में और उल्लेख किया है जिसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ। तो ये हो गया उसका संदर्भ ग्रंथ। फिर देखते हैं तो चिकित्सा इसकी मुख्यतः तीन तरह से की जाती है। ठीक है, शस्त्रक्रम और शोधन चिकित्सा, और पक्वावस्था में किस प्रकार की चिकित्सा की जाती है वो भी देखते हैं। तो शस्त्रक्रम में देखा जाए तो आचार्य सुश्रुत ने सुश्रुत चिकित्सा स्थान अध्याय बीस के अड़तालीस श्लोक से लेकर के पचपन श्लोक तक विभिन्न प्रकार की चिकित्सा बताई है। ठीक है, आप देख सकते हैं जाके सुश्रुत चिकित्सा स्थान बीस से बीसवें अध्याय के अड़तालीस से फिफ्टी फिफ्थ श्लोक तक इसकी चिकित्सा का वर्णन किया है कि शस्त्रक्रम के अंतर्गत जो है तो इसमें वल्मीक को शस्त्र से काट कर क्षार और अग्नि से दहन कर्म करना चाहिए। इसमें अर्बुद के समान चिकित्सा करनी चाहिए। अगर शोधन चिकित्सा की बात की जाए तो यदि वल्मीक छोटी तथा मर्म स्थान में अवस्थित नहीं है तो वमन विरेचन के पश्चात रक्तमोक्षण करा सकते हैं। शोधन कर्म के पश्चात कुलत्थ मूल, गुड़ची लवल, अमलतास मूल, दंती मूल, कृष्ण कृष्ण निशोथ मूल, तिल पिष्ठी जिसे पलल भी कहते हैं, धान के लावा को संभाग में जल में पीसकर लेप लगाएं। अगर वल्मीक छोटी और मर्म स्थान में अवस्थित नहीं तो वमन विरेचन पश्चात रक्तमोक्षण करा सकते हैं। और शोधन कर्म के पश्चात ये जो औषधियाँ हैं इनको संभाग में लेकर जल में पीसकर लेप कर सकते हैं। अगर वल्मीक पक जाती है या पक्वावस्था में हो जाती है तो पूय की गति का अनुमान कर शस्त्र से भेदन करें एवं व्रण को शुद्ध कर अग्निकर्म करें। तो वहाँ पे भेदन कर्म किया जाता है तथा अग्निकर्म किया जाता है। अगर वहाँ पे मांस दूषित हो गया है तो शुद्ध छा कर क्षार से प्रतिसारण करते हैं। जिस वल्मीक में अनेक छिद्र होते हैं और उसमें व्रण हो गया होता है तो उसमें मना शिलादि तैल से सिंचन किया जाता है। तो ये हो गई चिकित्सा। I hope आपको समझ में आई होगी। फिर इसके बाद देखते हैं आदर्श चिकित्सा पत्र, मतलब कि कौन-कौन सी इसमें औषधियाँ दे सकते हैं, कौन-कौन सी औषधि योग का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक, एग्जाम में कभी-कभी आ जाता है कि वल्मीक व्याधि का उल्लेख करते हुए आदर्श चिकित्सा पत्र का वर्णन करें या आदर्श चिकित्सा पत्र लिखें। सो देखते हैं। तो सबसे पहले इसमें आरोग्यवर्धिनी वटी दे सकते हैं जो 500 मिलीग्राम है। शुद्ध गंधक दे सकते हैं जिसकी मात्रा 250 मिलीग्राम है। रसमाणिक्य रस 125 मिलीग्राम दे सकते हैं। बाल सुधा 250 मिलीग्राम दे सकते हैं। और इस, इन सभी औषधि योग को शहद के साथ अनुपान के रूप में, मतलब कि शहद को अनुपान के रूप में दे सकते हैं। अगर दूसरा योग देखा जाए तो त्रिफला गुगलू को जल के साथ दे सकते हैं। ठीक है, भोजनोत्तर खदिरारिष्ट संभाग जल मात्रा में दे सकते हैं। स्थानीय लेपनार्थ के लिए जात्यादि तैल का प्रयोग भी कर सकते हैं। ठीक है, और अंत में पथ्यापथ्य का पालन भी करना चाहिए। सो ये होगी इसकी संपूर्ण चिकित्सा और आदर्श चिकित्सा पत्र। अगर आपको video समझ में आई हो, पसंद आई तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें facebook और Instagram पेज पे फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको किसी प्रकार का कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या आप हमें Instagram पेज पे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। Thank you so much for watching.